नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से रोजगार समाचार में। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे इंडियन नेवी के द्वारा मांगे जाने वाले आवेदनों से संबंधित। तो चलते हैं जानकारी की तरफ। दोस्तों, भारतीय नौसेना यानी इंडियन नेवी के द्वारा शॉर्ट सर्विस कमीशन ऑफिसर, जिसको एसएससी ऑफिसर एंट्री के नाम से भी जाना जाता है, इसके लिए जनवरी दो हज़ार पच्चीस बैच के लिए ऑनलाइन मोड में आवेदन मांगे जा रहे हैं। संपूर्ण जानकारी पदों से संबंधित मिलने वाले ही, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए शुरू से अंत तक जरूर देखें। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगे तो एक लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें। चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। दोस्तों, जानकारी की तरफ बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। आओ शुरुआत करें नए कल की। तो दोस्तों, इंडियन नेवी के द्वारा जारी किया गया एडवर्टाइजमेंट यहाँ हमने डाउनलोड किया हुआ है। Invite application from unmarried man and woman candidates for short service commission in information technology executive branch के अंतर्गत जून दो हज़ार चौबीस कोर्स के लिए मांगे जा रहे हैं। ऑनलाइन आवेदन करने की यहाँ अंतिम तिथि रखी गई है तीन मार्च दो हज़ार चौबीस। इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन तेईस फरवरी दो हज़ार चौबीस यानी आज से प्रारंभ हो चुके हैं। केवल अनमैरिड महिला और पुरुष इन पदों के लिए आवेदन के योग्य होंगे। S S C executive information technology आवेदक का जन्म दो जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे के और एक जनवरी दो हज़ार पाँच के बीच का होना चाहिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्वालिफिकेशन यहाँ रखी गई है। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने साठ परसेंट मार्क्स के साथ में इंग्लिश सब्जेक्ट के साथ दसवीं और बारहवीं क्लास पास की है, वो इन पदों के लिए आवेदन के योग्य होंगे। साथ ही यहाँ M S C, B E, B Tech, M Tech, computer science, computer science and engineering, computer engineering, information technology, computer software system, cyber security, system administration, networking, computer systems and networking, data analytics और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या फिर M C A, B C A के साथ या B S C computer science information technology के साथ आवेदक ने डिग्री हासिल की हो। टोटल पदों की संख्या है पंद्रह। यहाँ मैन और वुमेन दोनों ही पदों के लिए आवेदन के योग्य होंगे। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने एन सी सी का सी सर्टिफिकेट लिया हुआ है उनको पाँच प्रतिशत का रिलैक्सेशन दिया जाएगा कट ऑफ ऑफ मार्क्स में, जब उन्हें एस एस बी के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। N C C C certificate naval, army, air wings और कम से कम बी ग्रेड के साथ होना चाहिए। साथ ही आवेदक ने दो साल तक senior division, naval, army, air wing के लिए एन सी सी के अंतर्गत काम किया हो। C certificate should not be prior, यानी एक जून दो हज़ार इक्कीस के पहले का नहीं होना चाहिए। यहाँ जो सिलेक्शन प्रक्रिया होगी, ऑनलाइन एप्लीकेशन जितने भी प्राप्त होंगे उनको शॉर्ट लिस्टिंग किया जाएगा ग्रेजुएशन की डिग्री में प्राप्त अंकों के आधार पर। बी ई बी टेक के ऐसे कैंडिडेट जो कि फाइनल ईयर या फाइनल सेमेस्टर के एग्जाम दे रहे हैं वो भी इनके लिए आवेदन के योग्य होंगे। साथ ही पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम वाले कैंडिडेट जैसे M S C, M C A, M Tech, इनके जो मार्क्स हैं सभी सेमेस्टर्स में वो एस एस बी के लिए कंसिडर्ड किए जाएंगे। ऐसे कैंडिडेट जो कि M S C, M C A, M Tech कर रहे हैं उनके प्री फाइनल ईयर तक के जो मार्क्स हैं वो एस एस बी इंटरव्यूज के लिए कंसिडर किए जाएंगे। एस एस बी के लिए शॉर्ट लिस्ट किए गए कैंडिडेट्स को मेरिट लिस्ट के आधार पर इन्फॉर्म किया जाएगा एस एस बी इंटरव्यू के लिए ईमेल और एस एम एस के माध्यम से। फाइनल मेरिट लिस्ट जो तैयार की जाएगी एस एस बी में जो मार्क्स ऑब्टेन होंगे कैंडिडेट्स के द्वारा उसके आधार पर एक फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। इस मेरिट लिस्ट में जो भी कैंडिडेट अपनी जगह बनाएंगे उनको पुलिस वेरिफिकेशन, करेक्टर वेरिफिकेशन और availability of vacancies in entry के बेस पर सेलेक्ट किया जाएगा। शॉर्ट सर्विस कमीशन के लिए जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनको दस साल के लिए सेलेक्ट किया जाएगा और यहाँ उसे मैक्सिमम चार साल के लिए दो दो साल के टर्म में बढ़ाया जा सकता है। सेलेक्टेड कैंडिडेट का जो प्रोबेशन पीरियड होगा दो साल का होगा। इन पदों के लिए केवल ऑनलाइन मोड में आवेदन किया जा सकता है। Join Indian navy dot G O V dot in की वेबसाइट पर जाकर। अंतिम तिथि है तीन मार्च दो हज़ार चौबीस तक। तो अंतिम तिथि से पहले पहले अगर आप भी भारतीय नौसेना को ज्वाइन करने की इच्छा रख सकते हैं रखते हैं शॉर्ट सर्विस कमीशन ऑफिसर के रूप में, तो ऑनलाइन मोड में अपने एप्लीकेशन फॉर्म को ज़रूर सबमिट कर दें। अंतिम तिथि तीन मार्च दो हज़ार चौबीस से पहले पहले। तो आशा करते हैं पदों के संबंध में उपलब्ध कराई गई जानकारी आपको अच्छी ज़रूर लगी होगी, इसलिए वीडियो को एक लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें। पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें, जिससे आने वाले लेटेस्ट रोजगार समाचार आपको रोजाना मिलते रहेंगे और आप समय पर ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड में विभिन्न विभागों के अंतर्गत आने वाली सरकारी नौकरियों के लिए समय पर आवेदन कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं लेटेस्ट जानकारी के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें।